गुड इवनिंग क्लास, मेरा नाम amit deorari है और हमने स्टार्ट किया हुआ था haloalkanes and haloarenes की सीरीज, जिसमें हमारा ये लेक्चर 7 है। इसमें हमने क्या पढ़ना है, हमने पहले ही लेक्चर में स्टार्ट कर दिया था प्रिपरेशन ऑफ haloalkanes. पहला हमने पढ़ा था कि अल्कोहल से हम अल्कोहल और हेल-, हाइड्रोजन हैलाइड की, अ, से हम किस, किस तरीके से हम क्या बनाएंगे, haloalkanes को बनाएंगे। तो हमने उसमें पहला जो एग्जाम्पल लिया था वो किसका लिया था, हमने लिया था क्लोरो एल्केन बनाने के लिए। पहला एग्जाम्पल किसके लिए लिया था, क्लोरो एल्केन किस तरीके से बनाते हैं वो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ चुका था। अब हम इसमें पढ़ेंगे हम bromoalkane किस तरीके से बनाएंगे अल्कोहल से, तो इसको हम पढ़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। हाँ, तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास पहला हो जाएगा यहाँ पर C S three C S two O H plus, अब हमें यहाँ पर क्या लेना है, एच बी आर। तो आपको पता होगा अगर हमने वहाँ पर लिया था तो हमने वहाँ, अ, जो प्राइमरी और सेकेंडरी के लिए क्या लिया था हमने वहाँ पर, प्राइमरी और सेकेंडरी हमारे पास वहाँ पर एनहाइड्रस Z N C L two लिया था। लेकिन यहाँ पर हम क्या लेते हैं, H B R H two S O four और इसको H two S O four लेते हैं, ठीक है, H two S O four लेते हैं, ठीक है, और इसको रिफ्लक्स करवाते हैं, रिफ्लक्सिंग करते हैं। हम क्या करते हैं, रिफ्लक्सिंग करते हैं इनकी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास, हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाता है, वाटर निकल जाएगा, वाटर निकल जाएगा और हमारे पास हो जाएगा यहाँ पर C S three C H two B R, ठीक है, H two S O four बनाने के लिए। और जो एच बी आर होता है, एच बी आर हम किससे जनरेट कर सकते हैं, in situ से, in situ से। In situ का मतलब क्या होता है कि ड्यूरिंग द रिएक्शन इसको बनाना, क्या करना, ड्यूरिंग द रिएक्शन। क्या होता है, जब के बी आर और एच टू, क्या बोलेंगे हम यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग, जब हम क्या करेंगे के बी आर, जो के बी आर होगा उसको H two S O four के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ये यहाँ पर हमारे पास बन जाएगा K H S O four plus H B R. कैसे बनेगा, in situ का मतलब यहाँ पर होता है ड्यूरिंग द रिएक्शन। हम क्या कर सकते हैं, के बी आर और H two S O four से हम किसको बना सकते हैं, एच बी आर को बना सकते हैं। इसमें क्या होता है, एच और बी आर एक साथ चले जाते हैं और जो के, के इसके इनके साथ आ जाता है और यहाँ पर क्या बचा है, के एच एस ओ फोर। तो यहाँ पर आपको पता चल चुका होगा कि bromoalkane कैसे बनता है। bromoalkane कैसे बनेगा, अगर हम अल्कोहल का रिएक्शन कराएंगे एच बी आर के साथ तो यहाँ पर क्या होगा, H two S O four के साथ उसको रिएक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर अल्कोहल को H B R H two S O four के साथ रिएक्ट करेंगे तो हमें bromoalkane मिल जाएगा। क्लियर आया समझ में, इतनी बात समझ में आ गई होगी आपके, ठीक है। अब हम अगर बात करें bromo alkane तो हमने पढ़ लिया। अब हम बात करें किसकी, आयोडो एल्केन की। किसकी बात करें, आयोडो एल्केन। आयोडो एल्केन कैसे बनेगा, जब हम C S three C S two O H का रिएक्शन एच आई से कराएंगे और इसको हीट करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, C S three C S two और हमारे पास I plus H two O बन जाएगा। क्लियर आया समझ में? यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर क्या होगा कि हमारे पास जब हम अल्कोहल का रिएक्शन करवाएंगे एच आई के साथ तो वो उसको अगर हम हीट करेंगे, ये हीट का निशान है यहाँ पर, तो हीट साइन है, तो यहाँ पर हीट करेंगे तो उसके बाद हमारे पास क्या बन जाएगा, methyl iodide, sorry ethyl iodide plus water. क्या बन जाएगा, इथाइल आयोडाइड प्लस वाटर। और ये भी हम यहाँ पर भी एच आई को हम क्या कर सकते हैं, कैसे इन सिटू कर सकते हैं। इन सिटू का मतलब मैंने आपको बता चुका हूँ इन सिटू। तो किससे करेंगे, जब हम के आई और किसकी रिएक्शन करते हैं, H three P O four, तो हमारे पास यहाँ पर के बी आर बन जाता है। क्लियर आया समझ में, क्या बन जाता है, के बी आर बन जाता है। तो इतना आपको समझ में आया होगा आयोडो एल्केन को कैसे बनाएंगे हम, जब हम अल्कोहल के साथ एच आई का रिएक्शन करेंगे और हमारे पास बन जाएगा। क्लियर आया समझ में? तो ये हमारे पास था bromo alkane, bromo chloro alkane, iodo alkane कैसे कैसे बनाते हैं, ठीक है। अब हमारे पास आ जाता है दूसरा आ जाता है, जब हम, अब हम क्या करेंगे, अल्कोहल विद PCl5, क्या करेगा, अल्कोहल रिएक्ट करेगा किसके साथ, PCl5 के साथ। क्या करेगा, अल्कोहल किसके साथ रिएक्ट करेगा, PCl5 के साथ रिएक्ट करेगा। तो क्या होगा यहाँ पर देख लेते हैं। तो हमारे पास आर ओ एच अल्कोहल ले लिया हमने, ठीक है। हमने क्या लिया इसके साथ, PCl5 लिया, PCl5 लिया, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहला यहाँ से एक H, यहाँ से एक Cl, क्या बना लेंगे, HCl। Clear आया समझ में? अब बचे यहाँ पर चार Cl बचे और यहाँ पर क्या बचा, यहाँ पर कितने Cl बचे अब, चार Cl और यहाँ पर एक O बचा। तो हमारे पास अगर यहाँ से क्या हो जाते हैं, तीन सौ, तीन C, एक P और O मिला के POCl3 बना देते हैं। क्या बना देते हैं, POCl3, ठीक है। अब POCl3 हमारे पास बन चुका है। POCl3 के बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर, अब हमारे पास क्या बचा, यहाँ बचा एक Cl, यहाँ बचा एक Cl और यहाँ बचा R, तो ये बना देगा R सी एल या आर, हाँ, आर सी एल बना देगा। तो आपको समझ में आ चुका होगा ये कैसे बनेगा PCl5 के साथ। जब अल्कोहल क्या करता है, PCl5 के साथ रिएक्ट करता है तो वो क्या बनाएगा, हमारा क्या बनाएगा, क्लोरो या हेलो एल, सॉरी क्लोरो एल्केन बोल सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टली। क्या बनाएगा, क्लोरो एल्केन। क्या होगा यहाँ पर, अल्कोहल किसके साथ रिएक्ट करेगा, PCl5 के साथ। क्लियर आया बात समझ में यहाँ पर? तो ये हमारा एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। मैंने लिया C S three C S two O H plus PCl5, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, क्या होगा, सबसे पहले एच सी एल बन जाएगा, फिर उसके बाद मैंने कहा था POCl3 बनाना, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पर C S three C S two बचा और यहाँ से एक सी एल क्या बना देगा, C S three C H two C L. तो हमारे पास बन गया इथाइल क्लोराइड, इथाइल क्लोराइड, या इसको बोल देंगे क्लोरो इथेन। तो आप लोगों को अभी तक पता चल चुका होगा हम कितने तरीके से अल्कोहल, अल्कोहल सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला ये हमारे पास है कि हम अल्कोहल से किसको बना सकते हैं, haloalkanes को बना सकते हैं। पहले हमने तो हाइड्रोजन हैलाइड को यूज़ किया, अब हम किसको यूज़ कर रहे हैं, PCl5 को यूज़ कर रहे हैं। तो PCl5 से क्या बन जाता है, POCl3 बनाता है और HCl बना देता है, ठीक है। और ये केवल PCl5 से ही रिएक्ट करके, अल्कोहल PCl5 से रिएक्ट करके ही नहीं बनाता, ये जब PCl3 से भी करता है तब भी ये बना देता है। जब ये क्या करेगा, अल्कोहल किसके साथ रिएक्ट करेगा, PCl3 के साथ। किसके साथ करेगा, PCl3 के साथ रिएक्ट करेगा तो बना देगा, ठीक है। तो यहाँ पर PCl3 के साथ रिएक्ट करेगा तब भी बना देगा। तो देखो अल्कोहल जब रिएक्ट करता है किसके साथ, PCl3 के साथ, तो ये बनाता है हमारे पास क्या बनाएगा, पहले तो RCl बना लो, RCl इस तरीके से बनाते हैं इसको। देखिए आप यहाँ पर इसको बनाने के लिए क्या करेंगे हम, PCl को हम क्या करेंगे, P C L C L और Cl, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पर, देखो हमारे पास R क्या हो जाएगा, RCl प्लस क्या हो जाएगा, कितने बचा, RCl बन गया हमारे पास, और हमारे पास बना यहाँ पर अगला बना हमारे पास यहाँ पर, हाँ H three P O three, क्या बन गया, H three P O three, H three P O three. तो हमारे पास H three P O three कैसे बना यहाँ पर, देखो यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको क्या हुआ यहाँ पर। देखो हाँ तो हमने क्या किया यहाँ पर देखो, हमारे पास जो PCl3 था उसने क्या किया, आर सी एल के साथ एक आर एक सी एल, एक आर एक सी एल, एक आर एक C L, R C L बना दिया यहाँ पर। और यहाँ पर क्या हुआ, तीन एच है, S three P O three, तीन ओ तीन एच और एक पी ने मिला के S three P O three बना दिया। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मेरे पास, एल्काइल क्लोराइड, क्या हो जाएगा, एल्काइल क्लोराइड। समझ में आया आप लोगों को ये चीज़, एल्काइल क्लोराइड। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब भी हमने अल्कोहल के साथ क्या किया, PCl3 को रिएक्ट करवाया, क्या करवाया, PCl3 को रिएक्ट करवाया, तो हमने कितने आर ओ एच लिए, तीन आर ओ एच। इसके कितने, इसके कितने मॉलिक्यूल लिए हमने, तीन आर ओ एच। तो हमारे पास PCl3 हुआ, PCl3 के साथ जब हमने क्या किया, तीन आर के साथ तीन सी एल चले गए, आर सी एल बन गया और S three P O three बन गया। इतनी बात समझ में आया आप लोगों को। तो हम क्या कर सकते हैं, PCl5 और PCl3 से भी हम क्या कर सकते हैं, किसको बना सकते हैं, haloalkanes को बना सकते हैं। किसको बना सकते हैं, haloalkanes को। यहाँ पर कौन सा बनेगा, PCl5 और PCl3 use करके क्लोरो एल्केन। तो क्या बना हमारे पास, क्लोरो एल्केन को किस तरीके से हम ले सकते हैं, ये हमारे पास दूसरी, मतलब हमारे पास कौन सी रिएक्शन होगी, अभी एल्कोहल में ये दूसरा वाला पार्ट चल गया, पहले तो हाइड्रोजन हैलाइड के साथ, अब हमारे पास किसके साथ हो गया, PCl5 and PCl3, अलग तीन मान लेते हैं, है ना। तो हमारे पास ये चीज़ें होंगी, तो ठीक है, ठीक है, थैंक यू क्लास।